आप सभी को राधे राधे। नमस्कार दोस्तों, स्टार आईक्यू परिवार में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन, स्वागत है। मेरा नाम है सुनील और हम लोग आज इस पर्टिकुलर वीडियो में पढ़ने वाले हैं 13 सितंबर 2020 से बनने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, नेशनल और इंटरनेशनल के होंगे, उन्हें हम लोग पढ़ेंगे। माफ़ करिएगा दोस्तों, आज मेरे लैपटॉप का चार्जर ख़राब हो गया है, इस वजह से मैं आप लोगों को क्वेश्चन सिर्फ एक ही लैंग्वेज में दे पा रहा हूँ, क्योंकि मोबाइल में थोड़ा पीपीटी बनाना अजीब सा ही काम होता है, लैपटॉप में फिर भी थोड़ा आसान होता है। दूसरी बात, जो कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था वो वाला क्वेश्चन आप लोगों को, आप लोगों ने खुद ही जवाब दे दिया है, तो मैं उतनी स्लाइड्स नहीं बना पाया, लगा पाया। तो आज सिर्फ मैं डायरेक्ट आपको आज के करंट अफेयर ही पढ़ाऊँगा ताकि आप लोगों की कंटिन्यूटी जो है वो ना टूटे। प्रॉब्लम है प्लीज़ समझने का प्रयास कीजिएगा, जब तक इस प्रॉब्लम को ठीक ना कर पाऊँ तब तक आप प्लीज़ मेरे साथ में जो है वो सामंजस्य बनाए रखिएगा। पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे telegram channel star I Q PDF को जरूर ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे कल मैंने जो है तकरीबन तकरीबन 100 के आसपास ही फिर से पीडीएफ सेंड की है। बहुत सारे आरआरबी के प्रीवियस ईयर सेट्स वगैरह हैं, प्रैक्टिस सेट भी हैं, और के अलावा पॉलिटी, इकोनॉमिक्स वगैरह के नोट्स और मंथली करंट अफेयर मैगजीन्स और कुछ नॉवेल्स, इन सभी के पीडीएफ फाइल मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दिया है। आज का पहला क्वेश्चन क्या है प्यारे बच्चों, निम्न में से किसने climate smart cities assessment framework C S C F two point zero का अनावरण किया है? तो climate smart cities assessment framework C S C F two point zero का, देखो स्मार्ट सिटीज़ आया है, शहरों का नाम आया है ना, तो हमारे भारत के केंद्रीय जो शहरी और आवास मंत्री है जिनका नाम है हरदीप सिंह पुरी, इन्होंने ही climate smart cities assessment framework two point zero launch किया है। सर इसका मतलब क्या है? इसके मतलब ये है कि देखो शहरों के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है ट्रैफिक जैम की, एक तो एक होती है सीवरेज की। अब देखो ट्रैफिक जैम है, उसको उससे निजात पाने के लिए एक, एक अलग से फ्रेमवर्क रोड मैप तैयार किया जाएगा, जिससे जो है शहरों के अंदर बहुत ज़्यादा जो है ट्रैफिक जाम ना लगे। सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट शहर के बाहर बनाए जाएंगे ताकि प्रॉब्लम क्या है कि मान लेते हैं सहारा शहर का सीवरेज का गंदा पानी निकल जाए, उसी को ट्रीट किया जाए और ट्रीट करके क्या है किसानों को दिया जाए ताकि वो खेतों में अपना वो पानी वगैरह भी लगा सके, मतलब दोनों तरीके से उसका यूज़ भी किया जा सके। तो शहरों को यूँ कहिएगा एक आने वाले टाइम में एक अच्छे तरीके से साफ़ सुथरा शहर, ट्रैफिक वगैरह से निजात पाना, सीवरेज वगैरह के पानी से निजात पाना, पूरा फ्रेमवर्क तैयार करने के लिए smart cities assessment framework 2.0 हमारे केंद्रीय शहरी और आवास मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने लॉन्च किया है। इतनी बात आपको याद करनी है इस क्वेश्चन से। नौवहन मंत्री ने समुद्री क्षेत्र के विवादों के समाधान के लिए कौन से एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? मान लेते हैं कि समुद्र का एरिया जो है पर्टिकुलर एरिया है, ठीक है, वहाँ पे क्या है माइनिंग वगैरह चलती रहती है, रिसर्च वगैरह चलती रहती है। तो क्या होता है कि कई बार मान लेते हैं कि ये वाला इलाका है इतना पूरा समुद्र का, और पास में एक, पास में एक देश ये भी पड़ता है। अब मान लेते हैं ये इंडिया वाले हैं, ठीक है, और यहाँ पे ये श्रीलंका वाले। अभी इंडिया वाले जो है ना यहाँ पे इतनी दूर तक आ गए, ठीक है, या श्रीलंका वाले इतनी दूर तक आ गए, विवाद तो होएगा कंफर्म है, तुम क्यों आए। जैसे खेत की छोटी सी मंडेर पार करते ही लोग तो फिर किस तरीके के आते हैं, हल्का फुल्का ही फावड़ा लग जाए तो फिर आपको पता है कि कत्ल तक हो जाते हैं। कुछ ऐसा हाल तो यहाँ पे भी है, ठीक है, कि इधर क्यों आ गए उधर क्यों आ गए रिसर्च करने के लिए। दूसरी बात है, कई बार पोर्ट्स की बड़ी प्रॉब्लम होती है। जैसे मान लेते हैं मुंबई और एक नावा सेवा दोनों पास में ही पोर्ट है, उन दोनों पे सामान लादा जाए उतारा जाए, उससे रिलेटेड बड़ी प्रॉब्लम होती है। तो इसके लिए एक समाधान करने के लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है ताकि जो है इनिशियली कोई डिस्प्यूट है उसको कम किया जा सके। तो उस जो आपका एप्लीकेशन का नाम है, इसका नाम है सरोद पोर्ट। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। सरोद का वैसे पूरा नाम भी है society for affordable for dispute port, ठीक है। कोई भी डिस्प्यूट वगैरह होते हैं पोर्ट्स वगैरह के, जैसे दो आपके मान लेते हैं, मैंने अभी न्हावा सेवा और मुंबई की बात की है, ठीक है, तो इन दोनों के बारे में यूँ बात प्रॉब्लम आती है कि कोई इंटरनेशनल आपका कोई सामान आना था, कोई कोरिया से सामान आना था और वो मुंबई आना था, लेकिन वो किसी कारणवश से जो है न्हावा सेवा पे पहुंचा दिया गया। अब क्या है, इसकी ऑफिशियल लैंडिंग कहाँ थी, हो कहाँ गई है, अब ये डिस्प्यूट होना हो भी सकता है, जाहिर सी बात है। तो ऐसी छोटी मोटी चीज़ों का डिस्प्यूट जो है वो कम करने के लिए ये एक एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया है। केंद्रीय नौवहन मंत्री का नाम क्या है, मनसुख मांडविया, ठीक है, इन्होंने जो है इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। निम्न में से किस बैंक ने मुख्य अनुपालन अधिकारी सीसीओ की भूमिका पर नोटिस जारी किया है, ठीक है। अब सीसीओ यानी कि मुख्य अनुपालन अधिकारी, इसके अनुपालन की या इसकी भूमिका पे एक गाइडलाइन नोटिस जारी किया है आरबीआई ने। आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। अब इसका मतलब क्या है कि एक आरबीआई चाहता है कि एक ऐसा अधिकारी नियुक्त हो जो कि क्या करे कि जितने भी आपके डिपार्टमेंट है आरबीआई के अंदर जो लगते हैं, जितने भी आपके ऑफिसर्स हैं, उनको एक गाइडलाइन टाइप से या यूँ कहिएगा एक डिसिप्लिन मैनर में जो है काम करवा सके। भारत के जितने भी बैंक हैं जो कि आरबीआई के अंडर आ रहे हैं, उनको भी एक डिसिप्लिन मैनर में काम करवा सके। आए दिन आप लोग ये बात सुनते ही आए हो, क्या सुनते आए हो, इस बैंक ने धोखाधड़ी किया, इस बैंक ने जो है वो आरबीआई के नॉर्म्स की जो है अनुपालना नहीं की, इसलिए आरबीआई ने इतने करोड़ का जुर्माना लगा दिया, इतने करोड़ का जुर्माना उस बैंक पे लगा दिया। इसी वजह से इन सभी प्रॉब्लम्स को निजात पाने के लिए मुख्य अनुपालन अधिकारी यानी कि सीसीओ की भूमिका पे जो है एक गाइडलाइन जो है वो जारी किया है, ठीक है। चीफ कॉम्प्लाइंग ऑफिसर के नाम से इसे पुकारते हैं, ठीक है। तो ये बात भी आप याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन। अच्छा, आरबीआई के बारे में बात करें तो आरबीआई का फुल फॉर्म क्या है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मुंबई में है। इसकी स्थापना कब हुई है, 1935 में। राष्ट्रीयकरण कब हुआ है, उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण हुआ है। वर्तमान में 25वें इसके जो गवर्नर हैं उनका नाम है शक्तिकांत दास।
क्रिस्टल ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी कितने रहने का अनुमान लगाया है? क्रिस्टल एक इंडियन रेटिंग एजेंसी है, ठीक है, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसकी स्थापना जो है वो सतासी के अंदर हुई थी, उन्नीस सौ सतासी के अंदर हुई थी, ठीक है। तो ये बात आप याद कर सकते हैं। पर क्रिस्टल ने जो है 2020-21 में भारत की जीडीपी जो है वो माइनस नाइन परसेंटेज, देखो माइनस में ही है सारा आंकड़ा, इतना रहने का अनुमान लगाया है। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। क्रिस्टल ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी नौ परसेंट, माइनस नौ परसेंट रहने का अनुमान। और क्रिस्टल ने कोविड नाइन्टीन के महामारी को अनिश्चित और सरकार से पर्याप्त वित्तीय सहायता की कमी के कारण यही जो है आपका इस पे देखो क्या होता है कि अभी फ़िलहाल हमारा लॉकडाउन चल रहा था और लॉकडाउन के कारण क्या था कि सारी की सारी इकोनॉमिक आपकी कंडीशंस थी, जितने भी आपकी फैक्ट्रीज थी, फ्रेमवर्क थे, सब ठप हो गया था। उसी वजह से धीरे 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 जीडीपी जो है वो भी गिरती जा रही है। हालांकि इसको सुधरने में बहुत टाइम लग जाएगा। और प्यारे बच्चों यूँ मान के चलिएगा कि हमारा जो इंडिया है ना वो गरीब हो जाएगा, इंडिया गरीब हो जाएगा, इवन इंडिया नहीं पूरी दुनिया गरीब हो जाएगी धीरे धीरे करते। पता नहीं कितने लोग हैं, एक थोड़े दिन पहले एक रिपोर्ट आई थी 19 करोड़ लोग के आसपास ऐसे थे जो बेरोजगार हो गए, जिनके पास में जॉब थी उनकी जॉब छूट गई, ठीक है। तो मतलब गरीबी की तरफ चले गए हैं 19-20 करोड़ लोग। तो अगला क्वेश्चन है, central bank digital currency testing platform किसने लॉन्च किया है? Central bank digital currency testing platform, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब प्यारे बच्चों ये है कि अभी आने वाले टाइम में धीरे धीरे डिजिटल करेंसी की ओर बढ़ावा दिया जाएगा, डिजिटल करेंसी पे ही फोकस किया जाएगा, जैसे बिटकॉइन वगैरह है। ऐसे ही सेंट्रल बैंक में डिजिटल करेंसी के टेस्टिंग के लिए, ठीक है, या करेंसी यहाँ पे जो कहिएगा ट्रांस, जैसे मान लेते हैं कि डॉलर है और डॉलर के को रुपये में कन्वर्ट कर देना, रुपये को फिर डॉलर में कन्वर्ट कर देना, ऐसे जो ये कन्वर्जन्स है, ठीक है, इन सभी के लिए टेस्टिंग जो है वो किसने लॉन्च किया है? वो लॉन्च किया है अभी हाल ही में मास्टर कार्ड ने। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। वर्तमान में मास्टर कार्ड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी का नाम अजय बंगा है और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क अमेरिका के अंदर है। किस बैंक ने स्टार्टअप और उद्यमियों के लिए आई स्टार्टअप 2.0 लॉन्च किया है? बैंकिंग सिस्टम को थोड़ा अच्छा करने के लिए, बैंकिंग सिस्टम को थोड़ा एनहांस करने के लिए, समझने के लिए, इसके लिए एक स्टार्टअप जो नया अपना बिजनेस लगाते हैं उनके लिए या नए बिजनेस के बिजनेसमैन के लिए एक आई स्टार्टअप 2.0 लॉन्च किया है आईसीआईसीआई बैंक ने। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है, ताकि बिजनेसमैन जितने भी हैं उनको हेल्प मिल सके नया बिजनेस सेटअप करने में। वर्तमान में आईसीआईसीआई बैंक का मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ का और एमडीओ, एमडी का नाम क्या है? संदीप बख्शी है और हेडक्वार्टर तो मुंबई महाराष्ट्र में है ही।
2020 में शिक्षक पर्व कब मनाया जा रहा है? 2020 में शिक्षक पर्व, देखो शिक्षक दिवस मनाया गया था 5 सितंबर को, लेकिन शिक्षक पर्व कब मनाया जा रहा है? 8 सितंबर से 25 सितंबर के बीच में मनाया जा रहा है ये, ठीक है। 21वीं सदी में स्कूलों के अंदर जो है कैसे कैसे एजुकेशन दी जा सके, किस तरीके से जो है स्कूलों के अंदर एजुकेशन होनी चाहिए, पहले के मुकाबले में कैसे बदलाव होना चाहिए, एजुकेशन के बारे में ही सब कुछ बताने के लिए ये वाला एक आपका 8 से 25 सितंबर तक जो है शिक्षक पर्व मनाया जा रहा है इंडिया के अंदर। और ये जो एक बात हो रही है यहाँ पे इंपॉर्टेंट, तो भारत के शिक्षा मंत्री वर्तमान में कौन है? इनका नाम है रमेश पोखरियाल निशंक। इतने दिन आप पढ़ते थे इन्हें एचआरडी मंत्री, ठीक है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट मिनिस्टर पढ़ते थे, लेकिन अब ये एचआरडी नहीं रहे हैं क्योंकि इस डिपार्टमेंट का नाम बदल के शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया है जब से ही राष्ट्रीय नई शिक्षा नीति आई है। वुशु वर्ल्ड चैंपियन का खिताब किसने जीता है भाई? तो वुशु वर्ल्ड चैंपियन का खिताब जीता है पूनम खत्री ने, ठीक है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। पूनम खत्री हरियाणा के झज्जर जिले की रहने वाली है और पूनम 75 किलोग्राम में आ, मारियाम से फाइनल मैच में आ, हार गई थी, लेकिन मारियाम ने डोप टेस्ट में फेल हो जाने के कारण इन्हें स्वर्ण पदक मिल गया। वो कहते हैं ना कि मौके पे चौका, या कहते हैं ना किस्मत, इसे कहते हैं किस्मत, हारने के बाद भी गोल्ड मेडल मिल गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि वायुसेना के बेड़े में औपचारिक रूप से कितने राफेल एयरक्राफ्ट शामिल हुए हैं? तो औपचारिक रूप से जो है वायुसेना के बेड़े में 5 राफेल, अब आपको पता ही है 5 राफेल आए थे, तो ये पांचों के पांचों अब वायुसेना के बेड़े में शामिल कर दिए गए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। और एयरक्राफ्ट अंबाला के वायुसेना सतहन पी आर फ्रांस से ये आए थे, आपको खैर ये तो पता ही है। दूसरी बात है कि वायुसेना के अभी जो वर्तमान में वायुसेना अध्यक्ष है इनका नाम है राकेश कुमार भदौरिया, आर के भदौरिया। इन पांचों में से एक आपको ज़्यादा इंपॉर्टेंट याद रखना है, विंग कमांडर हैं जो कि हरियाणा के गुरुग्राम के बसई गांव के हैं, रोहित कटारिया। आप ये याद कर सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन भी रहेगा। आए कब थे सर इंडिया में 5 राफेल? ये आए थे 29 जुलाई 2020 को इंडिया में आए थे। कहाँ पे आए थे? अंबाला एयरफोर्स स्टेशन पे आए थे और अभी इनको जो है औपचारिक रूप से शामिल कर दिया गया है, तो आपको याद करना है ये। श्री सिद्ध सिद्धरुद्दा स्वामी जी रेलवे स्टेशन की का नाम जो है किस रेलवे स्टेशन के नाम पे रखा गया है या क्या नाम बदल दिया गया है इसका? तो इसका नाम बदल दिया गया है, हुबली रेलवे स्टेशन हो गया है अभी आपका ये, ठीक है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का नाम बिल्कुल ठीक है। 2015 में इस रेलवे स्टेशन का नाम हुबली टू हुबली रखा गया था इससे पहले, ठीक है। और अब जो है इसका नाम हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदल के रखा गया है श्री सिद्धरुद्दा स्वामी जी रेलवे स्टेशन, ठीक है। यानी कि श्री सिद्धरुद्दा स्वामी जी रेलवे स्टेशन जो है ये नया नाम है, पुराना नाम था हुबली रेलवे स्टेशन। और इससे पुराना नाम क्या था? इससे पुराना नाम था Hubli to Hubli railway station, ठीक है।
बस इतना ही था आज का लेक्चर। आप लोगों के लिए मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि हुबली के बारे में बताइएगा, ये हुबली है कहाँ पे, ठीक है, और इस हुबली की कोई विशेषता है तो भी आप बताइएगा। एक विशेषता रेलवे की तरफ से हो सकती है जो कि इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप बताइएगा वो कौन सी विशेषता है। धन्यवाद, हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, ठीक है।